आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे sunita yadav की। ये जो कंट्रोवर्सी है, sunita yadav controversy, sunita yadav जैसी हिम्मत बहुत कम लोगों में होती है। जो इन्होंने करके दिखाया है वो काबिल तारीफ है। सिस्टम के खिलाफ खड़ी हो गई है, पावर के खिलाफ खड़ी हो गई है ये, और सीधा चुनौती दे डाली इन्होंने पॉलिटिक्स को। एक्चुअली होता क्या है कि अगर कोई एमएलए या एमपी का ड्राइवर भी हो, वो भी ऐसे अकड़ के चलता है कि पता नहीं कहाँ का राजा है। आप समझ रहे हैं, ऐसी कई बार आपने स्टोरी सुनी होगी कि एमपी की गाड़ी को किसी ने ओवरटेक कर लिया, वो उनको पीट दिया। अक्सर एमपी तो नहीं होते हैं लेकिन उनके बच्चे होते हैं। वो जो लाल बत्ती होती है, ये जो गाड़ियां होती है, ये उस पद की होती है, किसी इंसान की नहीं होती है, और ये कोई और नहीं चला सकता, ये एमपी एमएलए यही सब चला सकते हैं। अब sunita yadav ने इसको सीधा चैलेंज कर दिया। क्या कहानी है हम इस लेक्चर में जानेंगे। फिलहाल sunita yadav ने अपनी पोस्ट से, जो इनकी एलआरओ पोस्ट थी, जो कांस्टेबल से भी नीचे पोस्ट होती है, उससे रिजाइन कर दिया और अब ये आईपीएस ऑफिसर बनेगी। आईपीएस ऑफिसर बनेंगी, ये यूपीएससी की तैयारी करेंगी। हमारी शुभकामनाएं इनके साथ है। तो हम बात करेंगे इन्होंने क्या जबरदस्त कारनामा करके दिखाया, कितनी बहादुर है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप इसको StudyIQ के ऐप से डाउनलोड, मतलब ऐप से आप इनको अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उसके बाद बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो sunita yadav को लेडी सिंघम बोला जाता है, ठीक है ना। अब अगर लेडी सिंघम की बात करें तो sunita yadav बोलती है कि मैं कोई लेडी सिंघम नहीं हूँ। हालांकि sunita yadav बताती हैं कि मैं प्रियंका चोपड़ा से बहुत इंस्पायर्ड हूँ। इंस्पायर्ड क्या, प्रियंका चोपड़ा ने जो गंगा जल में रोल प्ले किया था आईपीएस ऑफिसर का, उससे बहुत इंस्पायर्ड। और इसके बाद ये आर्मी में जाना चाहती थी, आर्मी में जाना चाहती थी। इनके बाद इस, मतलब इनका एनसीसी का अल्फा सर्टिफिकेट है जो कि सबसे ऊपर सबसे बेहतरीन माना जाता है, लेकिन फैमिली ने आर्मी में जाने नहीं दिया, तो फिर ये पुलिस में आ गई, ठीक है। बनना तो आईपीएस ही था, लेकिन कोई बात नहीं, पुलिस में ये एलआरडी बनी है, ठीक है। तो अब हुआ क्या दोस्तों, पहले मैं घटना की बात कर लेता हूं। अगर हम बात करते हैं 8 जुलाई को क्या हुआ, ये घटना जो है वो 8 जुलाई की है, ठीक है। अब हुआ क्या, 8 जुलाई को रात 10:30 बजे से 11 बजे के बीच में सूरत के वरछा में ये ड्यूटी कर रही थी मिनी बाजार में, ठीक है। सूरत के वरछा के मिनी बाजार में ड्यूटी कर रही थी। तो हम ये देखते हैं कि कुछ लड़के जो है वो गाड़ी से आए, अकेली थी और कोई नहीं था। कुछ लड़के गाड़ी से आए, 5 लड़के थे वो। अब सरकार ने बोला है 10 बजे के बाद कर्फ्यू लग जाता है, आपको पता ही है, जेन्युइन रीजंस हो तभी आप बाहर निकलिए। लड़के बाहर आए, इस समय तक कोई वीडियो शूट नहीं कर रहा था। लड़के बाहर आए, sunita yadav ने बोला कि कोई जेन्युइन रीजन है आपका? लड़के बता नहीं पाए। sunita yadav के पास कुछ नहीं ऐसा था जो पर्ची काट सके या चालान कर सके, तो sunita yadav ने उनसे उठक बैठक करवा दी। लेकिन अभी तक दोस्तों वो जो लड़के हैं वो sunita yadav से बहुत अच्छे से बिहेव कर रहे थे, वो बार बार सॉरी बोल रहे थे और इनको भी लगा कि ठीक है चलो गलती हो जाती है, कोई बात नहीं, इस बार छोड़ देती हूँ, लेकिन फिर भी सजा तो देनी है। बता रहे ना कि ये बताती है, अपने हर इंटरव्यू में बताती हैं कि खाकी की पावर बहुत बड़ी होती है, हमको फर्ज निभाना होता है। अगर मैं उनको छोड़ देती तो फिर मैं अपने जो मेरा प्रोफेशन है फिर उससे सही नहीं होता, ठीक है, वो गलत होता। सजा अगर उन्होंने कानून तोड़ा तो उनको सजा मिलेगी, फिर वो कोई भी हो। तो sunita yadav ने उनसे उठक बैठक करवाई, लेकिन इतने में ही गड़बड़ हो गई। इतने में गड़बड़ क्या हो गई कि किसी ने फोन कर दिया इन महाशय को। अब ये महाशय कौन है? ये महाशय है प्रकाश कनानी के बेटे, सॉरी कुमार कनानी के बेटे प्रकाश कनानी। कुमार कनानी जो हैं वो हेल्थ मिनिस्टर हैं, minister of state for health for the government of Gujarat. और आपको बता दूं कि इनका काफी बड़ा नाम है, कुमार कनानी बहुत एक रिस्पेक्टेड लीडर है, ठीक है, बहुत ही रिस्पेक्टेड विधा, विधायक है ये, एमएलए है ये, और बड़े रिस्पेक्टेड हैं। इनके बेटे जो हैं प्रकाश कनानी, इनको किसी ने फोन कर दिया। अब प्रकाश कनानी तनतनाते हुए आए और फिर हम देखते हैं वीडियो शूट हुआ, बहस काफी तीखी बहस हुई प्रकाश कनानी और sunita yadav के बीच में। sunita yadav ने बोला कि आपको रात 9 बजे के बाद घर से बाहर निकलने की इजाजत, इजाजत किसने दी? और इसी बीच इस लड़के ने कुछ बोलने की कोशिश की तो sunita yadav ने डांटते हुए इसको कहा कि तुम अपना मुंह बंद रखो, बिल्कुल बंद। लेकिन दोस्तों यहां पे हुआ क्या कि प्रकाश कनानी ने कुछ ऐसा बोल दिया, 365 दिन तक अगर मैं चाहूं 365 दिन तक तुमको यहां पे खड़ा रख सकता हूं। यह होता है रॉब, पिताजी हैं एमएलए, ये कुछ नहीं है। तो उसके बाद sunita yadav का मूड खराब हो गया। उन्होंने बोला कि मैं तुम्हारी गुलाम हूं क्या, तुम मुझे 365 क्या पागल समझ के रखा हुआ है? हम पागल है जो रात के 12 बजे यहां पे खड़े हैं? अपना नाम बताओ, तुम्हें लगता है तुम्हारे पास इतनी ताकत है कि तुम, तुम मुझे 365 दिनों तक खड़े रख सकते हो? क्या मैं तुम्हारी नौकर हूं? बताओ, क्या मैं तुम्हारी गुलाम हूं? आपने कहा कि मुझे 365 दिनों तक खड़ा रख सकते हैं, कैसे? मैं देखती हूं, मैं खाकी पहनती हूं और इस वर्दी के साथ मुझे अधिकार है कि मैं नरेंद्र मोदी को भी रोक सकती हूं। क्या बात है। और इतनी तेजी से कहा कि सबकी हवा टाइट हो गई, है ना। पुलिस की पावर दोस्तों, पुलिस का काम है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना।
और ऐसे कोई भी चैलेंज करके नहीं जा सकता, ये बिल्कुल गलत है। उसके बाद इन्होंने अपने पिताजी को फोन लगा दिया, कुमार कनानी को फोन लगा दिया। और फिर उसके बाद आपने वीडियो अगर देखा होगा तो उसमें sunita yadav जो है वो कुमार कनानी से बात कर रही है। अब कुमार कनानी बता रहे कि मेरा बेटा है तो गाड़ी लेके घूमेगा। एक और था, एक और बात हो गई थी दोस्तों, ये जो गाड़ी लेके आए थे अपने पिताजी के लेके आए थे, और जब इनसे पूछा कि अब अपने पिताजी की वो सरकारी गाड़ी है, उस पर बाकायदा लाल बत्ती और विधायक लिखा है, वो कैसे ये लेके आ गए? और जब इनसे पूछा कि आप ऐसे कैसे गाड़ी लेके आ गए, तो उन्होंने बोला कि और कोई गाड़ी नहीं थी रात में। क्या बात है। तो यहां पे sunita yadav ने यह भी बोला कि नेम प्लेट उतरवाओ, ये गैर कानूनी है, आप नेम प्लेट कैसे लगा के अपने पिताजी की घूम रहे हैं, तुरंत उतरवाओ। उस पर भी कार्रवाई की और फिर इन्होंने उतारी। लेकिन दोस्तों पहले तो इन्होंने बहुत दबाने की कोशिश की sunita yadav को, लेकिन जब sunita yadav ने बोलना शुरू किया तो बताया ना सबकी हवा टाइट हो गई, सबकी हालत खराब हो गई। मिनिस्टर को फोन किया, मिनिस्टर को भी डांटा है ना। sunita yadav ने हालांकि बहुत रिस्पेक्ट से बात कर रही थी, लेकिन मिनिस्टर को भी अच्छा खासा सुना दिया कि आपका जो बेटा है वो गाड़ी लेके घूम रहा है, है ना। अब मिनिस्टर जी का ये बना, बयान आया मंत्री जी का, उन्होंने बोला है कि जो उचित कार्रवाई हो करो, ये सब अरेस्ट हो गए हैं और जो उचित कार्रवाई हो वो इनके ऊपर करवाई जाए। आप समझ रहे हैं। लेकिन sunita yadav का भी ट्रांसफर कर दिया इसके बाद, ठीक है। वाहवाही तो बहुत यहां पे हम देखते हैं कि इनकी बड़ी तारीफ हुई, ठीक है, हर किसी ने इनकी बड़ी तारीफ की, लेकिन इनका ट्रांसफर कर दिया। अब ये कैसी तारीफ है मुझे समझ में नहीं आया। तभी इन्होंने अभी बताया, अभी जब इनका इंटरव्यू बहुत सारे आज तक पे इन्होंने इंटरव्यू दिया, एनडीटीवी पे इंटरव्यू दिया, इन्होंने बोला, बोला कि मुझे पहले लगता था कि जो पावर है वो खाकी में होती है, पुलिस यूनिफॉर्म में होती है, लेकिन इस इंसिडेंट ने मुझे यह समझाया कि पावर पोजीशन में होती है, रैंक में होती है, तो अब मैं आईपीएस बन के वापस आऊंगी। तो इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इन्होंने बताया मैं डरी नहीं हूं, लेकिन मैं आईपीएस बन के आऊंगी और उसके बाद सिस्टम को ठीक करूंगी, ठीक है। तो ये चीज है। अब दोस्तों इसके बाद इनका क्रिटिसिज्म भी हो, कई बार इनको नेगेटिव भी लिया गया। सोशल मीडिया पे इनकी कुछ पुराने ट्वीट्स और कुछ फेसबुक पोस्ट जो थे, क्योंकि ये बीजेपी के विधायक है, ठीक है। अब इनको, इनके ऊपर आरोप ये लगा कि ये इनके जो पोस्ट है ये बीजेपी के ही अगेंस्ट रहते हैं, ठीक है। बहुत इनको उल्टा सीधा बोला गया, डेथ थ्रेट्स मिली इनके पिताजी को। एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि इनकी बहुत तारीफ हुई, लेकिन दू, दूसरी तरफ जो ट्रोलिंग आर्मी होती है ना, ठीक है, वो इनके पीछे पड़ गई, समझ रहे हैं। बहुत abuses, threats for her life और बहुत प्रेशर में थी ये। sunita yadav ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मैंने जो है, मेरे सीनियर्स मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, पुलिस से सपोर्ट है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जो मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे, मैं बहुत प्रेशर में हूं, ठीक है। यहां तक कि इनका पुलिस स्टेशन के ट्रांसफर कर दिया इनका, ठीक है।
ये सारी चीजें। तो अब यहां पे दोस्तों क्या हुआ कि जब ट्रांसफर, तो ये फिर इनके अहम पे बात आ गई, सेल्फ रिस्पेक्ट पे, स्वाभिमान पे बात आ गई, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। वो बहुत अच्छा किया, इन्होंने इस्तीफा दे दिया, बोला कि अब मैं यूपीएससी की तैयारी करूंगी और आईपीएस बनूंगी। और फिर बताती है कि इस इंसिडेंट के बाद ये अपने घर गई। मैंने बताया ना कि अभी इनको घर जाना था, ठीक है, इनके साथ कोई नहीं था। बता रही थी कि कोई हादसा हो सकता था। एक इंटरव्यू में एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था, उसमें बताती हैं कि इतने लोग मेरे साथ, पांच लोग, कुछ भी हादसा हो सकता था मेरे साथ, ठीक है, कोई कांड हो सकता था, फिर कौन इसकी जिम्मेदारी लेता, है ना। भले ही ये पुलिस ऑफिसर है, लेकिन she was all alone and she was a girl, और ये अकेले भिड़ गई छह लड़कों से, ठीक है। तो ये भी ये बताती है, इस पॉइंट को भी रेस करती हैं। तो हुआ क्या दोस्तों कि जब ये वापस घर गई तो इनके जो भाई बहन थे वो इंतजार कर रहे थे इनका, लेकिन फिर कोई खाना नहीं बनाया, रात भर रोती रही कि ऐसा क्यों हुआ, मेरे पास इतनी ताकत है, मैं सारी चीजों को कंट्रोल कर सकती हूं, लेकिन आज मुझे पता चला ये ताकत सिर्फ मतलब ऐसे ही है, रैंक में, पोजीशन में ज्यादा ताकत होती है, आप समझ रहे हैं। और अगर अभी की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी तो करेंगी, और इन्होंने बताया कि अगर मान लो कि यूपीएससी मेरा नहीं निकल पाया तो या तो वो एलएलबी मतलब लॉयर बनेगी या फिर जर्नलिज्म में जाएंगी, आप समझ रहे हैं। तो ये चीज है। हालांकि पुलिस ने मिनिस्टर के बेटे को और दोस्तों को अरेस्ट कर लिया है, ठीक है। गुजरात वैसे बहुत ही सेफ प्लेस है, आपको बता दूं, औरतों के लिए गुजरात एक बहुत ही सेफ स्टेट है। ये खुद भी बताती हैं, एक इंटरव्यू में बताती हैं कि मैं आराम से बारह बजे बाहर निकल सकती हूँ, कोई डर नहीं रहता। गुजरात एक बहुत ही सेफ प्लेस है अगर औरतों की बात करें, ठीक है, बहुत डेवलप्ड और बहुत ही भारत की तो, भारत का तो फाइनेंशियल स्टेट है, ठीक है, मेजोरिटी ऑफ द प्रोडक्शन जो है वो गुजरात से होता है, समझ रहे हैं। तो ये पूरा का पूरा इशू था और इसका आफ्टरमैथ क्या हुआ ये मैंने आपको बताया, आप समझ रहे हैं। अब दोस्तों चलिए ये सब तो मैं आपको बता ही चुका हूं। अच्छा, इन्होंने बताया कि मेरे पास इतनी ताकत है कि अगर राष्ट्रपति भी कुछ भी गलती करे या अगर ऐसे रूल तोड़े तो खाकी के पास इतनी पावर होती है कि हम उनको भी रोक सके, ठीक है। अब ये बताती है कि सिस्टम भी बहुत ज्यादा सपोर्टिव नहीं है, ट्रांसफर कर दिया तो कैसा सपोर्टिव, पॉलिटिशियन पुलिस का नेक्सस है, और ये पहली बार नहीं है जब इनके साथ ऐसा इंसिडेंट हुआ, ठीक है। ये आर्मी में जाना चाहती थी, यूपीएससी में यहां तक इनके लिए सीट भी रिजर्व्ड थी, इनको एनसीसी का अल्फा सर्टिफिकेट मिला, बहुत बड़ा सर्टिफिकेट होता है, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने पुलिस ज्वाइन की। और ये बताती है कि हमारे पास इतनी ताकत है, लेकिन ये पहली बार इनके साथ ऐसा नहीं हुआ है, इससे पहले भी इनके साथ कुछ और ऐसे इंसिडेंट हो चुके हैं। और उसके बाद इन्होंने सबको ठिकाने लगाया, सबको डांटा। और ये बताती है कि मुझे इंटीमेट किया, इंटिमिडेट किया गया और कोई भी हेल्प नहीं थी, यहां तक कि जो वीडियो शूट कर रहा था वो भी मदद के लिए आगे नहीं आया, वो खाली वीडियो शूट कर रहा था, ठीक है।
तो ये है। अब आगे देखेंगे दोस्तों क्या होता है, इस खबर पे हमारी नजर जो है वो बनी हुई है। यहां पे एक और इशू ये रेस करती हैं कि पब्लिक का ट्रीटमेंट भी हम लोग बहुत अच्छा नहीं करते हैं। पुलिस बहुत प्रेशर में रहती है, लेकिन पब्लिक भी बहुत उम्मीदों से आती है। पब्लिक के बिना हम कुछ नहीं है। मैं पहले एक खाकी यूनिफॉर्म हूं sunita yadav से पहले, लेकिन ये पोस्ट अब इररेलेवेंट लगती है और यूनिफॉर्म की रिस्पेक्ट होनी चाहिए। तो ये इन्होंने बताया है रेजिग्नेशन। अब अभी खबर ये आ रही है कि इनका जो इस्तीफा है वो मंजूर नहीं किया गया है। ठीक है, आजकल इस्तीफे मंजूर नहीं किए जा रहे, रेजिग्नेशन मंजूर नहीं किए जा रहे हैं। जो सरकारी, जैसे मैंने कुछ आईएएस ऑफिसर की बायोग्राफी रिव्यू की थी तो उसमें उन्होंने भी जब इस्तीफा दिया तो वो भी अभी तक मंजूर नहीं हुआ है। ठीक है, फिलहाल दोस्तों आगे हम देखेंगे कि क्या होता है। ये इशू था, आई होप आप समझे होंगे। लेकिन दोस्तों हिम्मत की यहाँ पे दाद देनी पड़ेगी। आप देख सकते हैं कि कितनी बहुत मुश्किल होता है, बहुत करेज चाहिए। आप इतने बड़े सिस्टम से अगर अकेले भिड़ रहे हैं, रेपरकशंस आप देखिए ना, इतना कुछ, इतनी तारीफ, तारीफ के काबिल है ये, लेकिन उसके बावजूद इनको बहुत धमकियां मिली। ठीक है, इनको बहुत उल्टा सीधा, यहां तक इनकी मीडिया में भी कुछ मीडिया चैनल्स ने इनकी नेगेटिव इमेज दिखाई। ठीक है, तो इससे ये दुखी हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हारी है। मैंने बताया ना कि इनको लेडी सिंघम बोला जाता है। ठीक है, तो हमारी तो शुभकामनाएं इनके साथ है। बहुत अच्छा किया इन्होंने और ऐसे ही अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.